नमस्कार, कीर्ति's किचन केमिस्ट्री में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ कीर्ति। आज मैं आपके साथ मेथी मटर मलाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये बहुत इजीली बन जाती है और खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं मेथी मटर मलाई की रेसिपी। मेथी मटर मलाई बनाने के लिए मैंने दो मुट्ठी के करीब मेथी ले लिया है। मेथी को अच्छे से धो के काट के ले लिया है मैंने। इसको ऐसे स्ट्रेनर में रख लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। अब एक कढ़ाई को गरम करके इसमें दो बड़े चम्मच के करीब कोई भी कुकिंग ऑयल डाल देंगे। इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। इसमें थोड़ा सा खड़े मसाला डाल देंगे। गरम मसाला जैसे कि दो लौंग, दो इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता और जावित्री। इसको थोड़ा भून लेंगे हल्का सा। इसके बाद इसमें जाएगा एक चम्मच जीरा। थोड़ा स्प्लटर होने देंगे। अच्छे से भूनने के बाद स्लो फ्लेम पे हम इसमें डालेंगे एक बड़ा कटा हुआ प्याज। प्याज बड़ा साइज़ का है, बड़ा प्याज नहीं है तो मीडियम साइज़ के दो प्याज काट के आप ले सकते हैं। इसको गोल्डन फ्राई होने तक अच्छे से भुनेंगे। अब इसमें जाएगा एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से भुनेंगे ताकि जो कच्चापन है वो चला जाए। मीडियम फ्लेम में इसको अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद अब डालेंगे एक बड़ा कटा हुआ टमाटर का प्यूरी। एक बड़े टमाटर को काट के ब्लेंडर में मैंने पीस लिया था। अब इसे अच्छे से हम भुनेंगे। इसमें अब डालेंगे आधा चम्मच नमक। आप अपने हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर लीजिए। एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। अगर आप सफ़ेद मेथी मटर मलाई बनाना चाहते हैं तो लाल मिर्च की जगह हरी मिर्च और टमाटर की जगह दही यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे चार पांच हरी मिर्च को ऐसे स्लाइस करके काट के डालेंगे और मिक्स करेंगे। और इसमें डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर मिला लेंगे। सारे मसाले को अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भून लेते हैं ताकि इसका जो कच्चापन है वो चला जाए। तेल अच्छे से जब छूट जाएगा तो इसमें हम मटर मिलाएंगे। 250 ग्राम के करीब मटर मैं मिला रही हूँ। आजकल बहुत अच्छी फ्रेश मटर और फ्रेश मेथी मिल रही है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। घर पे सबको बहुत पसंद आने वाला है ये सब्जी। इसमें अब डाल देंगे हम एक कप पानी ताकि मटर अच्छे से गल जाए और इसको मिला देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे चार पाँच मिनट तक पकाएंगे। चार पाँच मिनट के बाद देखिए अच्छे से तेल छोड़ दिया है, मटर अच्छे से गल गई है और ग्रेवी भी गाढ़ा हो गया है। अब इसमें जाएगा ये मेथी जो हमने पहले से काट के रखा था। अच्छे से मिला लेते हैं। मेथी खाने में बहुत अच्छा लगता है और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है।
दो तीन मिनट पकाने के बाद थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे इसमें और आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे। कसूरी मेथी ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, नहीं तो मत डालें। इसको अच्छे से मिला लेते हैं और फिर से ढक के दो तीन मिनट स्लो फ्लेम पे पकाएँगे। दो मिनट के बाद इसमें मिलाएँगे मलाई। आप घर का मलाई यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो मार्केट से फ्रेश क्रीम जो मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिला लेंगे और फिर से ढक के एक मिनट के लिए हम इसको पकाएँगे। जो कड़ापन होता है मेथी का, वो क्रीम डालने से बैलेंस हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हमारा मेथी मटर मलाई रेडी है। इसमें अब थोड़ा सा धनिया पत्ता काट के डाल देंगे। फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसको मिला लेंगे अच्छे से और फिर सर्व करेंगे। बहुत ही डिलीशियस झटपट बनके तैयार हो गई है मेथी मटर मलाई। रेस्टोरेंट से कई ज़्यादा अच्छी आप घर पे बना सकते हैं। तो प्लीज़ रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल कीर्तिज किचन केमिस्ट्री को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।